बिस्मिल्लाहिर्मानिर्वहीम, on the demand of नीलेश राठ्थार from हमीरपुर UP, एक ट्रिग्नोमेंट्री की एक प्रॉब्लम है, साइन हाइपरवोलिक X प्लस आइवाइ, सेपरेट इन्टो रियल और इमेजिनरी पार्ट्स, तो इस एक्सप्रेशन को हमको रियल और इमेजिनरी पार्ट्स में सेपरेट करके लिखना है, बैलू है साइन हाइपर, जिसको मैं कनवर्ड करना है, रियल और इमेजिनरी पार्ट्स में डिसोसियेट करना है, उसकी बैलू है, साइन हाइपरवोलिक X प्लस आइवाइ, मैनस i into sine i z, यहनि हम hyperbolic function को circular function में convert करते हैं, तो minus i का multiply, और sine i z के साथ भी i से multiply हो जाएगा, तो यहाँ पर value हो जाएगी, minus i into sine i और जो भी angle है उसमें multiply हो जाएगा, x plus i y, जो कि एक complex number है, अब यहाँ पर इस i का अंदर दोनों में multiply कर देंगे, तो minus i into sine of i x और i into i करेंगे, i square हो जाएगा, i square की value minus 1 होती है, minus का y हो क्या, अब यहाँ पर हम circular function के लिए, जो हमने formula पर रखा है, i school में 10 class level तक पर, a minus v, sine a minus v को यहाँ पर apply करेंगे, जिसकी value होती है, sine a cos b, और minus है, तो cos a, minus cos a into sine v, इस identity को यहाँ पर apply करेंगे, i x और y के लिए, minus i बाहर रहेगा, और हम इस bracket में इसको open करेंगे, इस formula के according, तो value आजाएगी, sine, i x, sine a cos b, minus cos a into sine b, यहाँ, sine y हो जाएगा, b की जगह पर, इसको बाहर रहेगे, यहाँ पर भी एक identity apply होगी, इसमें, sine जो इसी से, हम drive कर सकते हैं, जैसे कि अगर हम, यहाँ पर sine i, z की value निकालना पड़ें, sine i, z की value, तो यह minus i से divide करना होगा, यहाँ पर, यहाँ पर, sine hyperbolic z को divide करना होगा, minus i से, अब i का उपर नीचे multiply और divide कर लें, तो अपान में देखेंगे, कि minus i square हो जाएगा, जिसकी value minus 1 होती है, i square की value, तो minus 1 से, यह minus केंसे लोगे plus हो जाएगा, यहनि, sine i, z के लिए एक formula त्यार हो गया, i sine hyperbolic z, तो इसको हम direct यहाँ पर use करेंगे, sine i, z की value होती है, i sine hyperbolic x हो जाएगा, into cos y, और cos की identity में बस i हटा दिया जाएगा, और यह circular function, hyperbolic function बदल जाएगा, i की जगा पर h हो जाएगा, यहनि, cos hyperbolic x into sin y, अब bracket open करेंगे, और i का अंदर multiply करेंगे, यहनि, minus i का, तो minus i square हो जाएगा, into sin hyperbolic x into cos y, minus का i समें into करेंगे, तो plus हो जाएगा, i into cos hyperbolic x into sin y, इस तरीके से, i square की value minus 1 के को लोती है, तो i square की आपर minus 1 रख देंगे, into sin hyperbolic x into cos y plus i into cos hyperbolic x into sin y, और यह minus minus plus हो जाएगा, और real portion हमको मिल चुगा है, यहाँ पर, sin hyperbolic x into cos y, और plus i into cos hyperbolic x into sin y, तो इतना real part हो गया, और यह imaginary part हो गया, thank you very much indeed for listening me, वाकरोद दावाना, अलहम्दोलिल्लाही रभ्यलालमेन, लाकरोद टेंगो हिए,